तो मैं हूं KHUSHAL KUMAR और इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं Renault Kwid के बारे में। तो क्या क्या फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर एक्सटीरियर ऑफर करे जाते हैं, आज इस वीडियो में आप बात करने वाले हैं। ये इसका RXT variant है। वो बात करता हूँ इस कार के प्राइस के बारे में, five lakh nineteen thousand rupees price इस कार का एक्स शोरूम। वो बात करता हूँ ऑन रोड के बारे में, five lakh ninety five thousand rupees price इस कार का ऑन रोड धामपुर बिजनौर उत्तर प्रदेश में। तो इसका सेकंड टॉप वेरिएंट ही है, क्योंकि इससे ऊपर आपको एक RXT optional variant आता है या फिर climber वेरिएंट आता है, पर लेकिन ये वाला वेरिएंट है इसके टॉप वेरिएंट में ही आता है। तो चलिए फिर पहले मैं आपको इस कार का 360 व्यू देता हूँ। ये इसकी फ्रंट प्रोफाइल, डीआरएस मिल जाती है आपको फ्रंट में, और फिर कुछ इस तरह की लगती है साइड से देखने में। स्टील व्हील्स मिल जाते हैं आपको विद व्हील कवर, चाहे इसका टॉप वेरिएंट भी ले लें आप। और ये रही इसकी बैक प्रोफाइल। तो फिर चलिए फिर एक एक करके इस कार के फीचर्स को देख लेते हैं। तो भाई कुछ इस तरह की मिल जाएगी आपको इस कार की की रिमोट सेंटर लॉकिंग रहने वाली है। कुछ इस तरह की मिल जाएगी। रेनॉल्ट का यहाँ पर पीछे की साइड आपको लोगो मिल जाएगा। लॉक अनलॉक का आपको इसमें ऑप्शन मिलने वाला है, फ्लिप की नहीं रहने वाली है। और दूसरी की आपको बेसिक सी मिल जाएगी, उसमें आपको लॉक अनलॉक का ऑप्शन नहीं मिलने वाला है। कुछ इस तरह की लगती है ये। तो चलिए फिर स्टार्ट करता हूँ मैं इस कार की फ्रंट प्रोफाइल से। कुछ इस तरह की आपको इस कार में फ्रंट प्रोफाइल मिलने वाली है। यहाँ पर आपको एलईडी डीआरएस मिलने वाली है और यहाँ पर ही आपको इंडिकेटर दिया जाएगा। इंडिकेटर में आपको बल्ब मिलने वाला है, जैसे कि आप देख सकते हैं। नीचे की साइड आपको एलईडी डीआरएस मिल जाएंगी। बीच में आपको रेनॉल्ट का लोगो मिल जाएगा और ग्रिल पर आपको थोड़ी सी क्रोम फिनिश देखने के लिए मिल जाएगी। कुछ इस तरह की लगती है इस कार की ग्रिल। और कुछ इस तरह के इस कार के हेडलैम्प्स, बल्ब मिल जाएंगे आपको उसके हेडलैम्प्स में। नंबर प्लेट की स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाएगी और नीचे की साइड आपको स्किड प्लेट कुछ इस तरह की मिलने वाली है। तो भी कुछ इस तरह की इस कार की फ्रंट प्रोफाइल है। बात कर लेता हूँ इस कार की साइड प्रोफाइल के बारे में। 14 इंच के आपको उसमें 20 मिलने वाले हैं। One sixty five by seventy R fourteen इनकी प्रोफाइल है। व्हील कवर्स भी आपको मिल जाएंगे कुछ इस तरह के। इंडिकेटर आपको इस कार के फेंडर पे मिल जाएगा और यहाँ पर आपको क्लैडिंग भी दी गई है। और कुछ इस तरह का मिल जाएगा आपको इस कार का O R B M, black colour मिल जाएगा आपको ओ आर बी एम इस कार का। डोर हैंडल आपको ब्लैक कलर का मिल जाएगा। बैक डोर हैंडल भी आपको इसमें ब्लैक कलर का मिल जाएगा और बैक वाले टायर पे भी आपको क्लैडिंग मिलने वाली है। और कुछ इस तरह की लगती है इस कार की साइड प्रोफाइल। अब बात कर लेता हूँ इस कार की बैक प्रोफाइल के बारे में। रेनॉल्ट का यहाँ पर आपको लोगो मिल जाएगा। स्पेस देकर Kwid लिखा गया है इसके बैक में। वाइपर डिफोगर बोशर आपको कुछ भी नहीं मिलेगा। ऊपर की साइड आपको हाई माउंट स्टॉप लैंप मिलने वाला है। रेनॉल्ट की यहाँ पर आपको बैजिंग मिल जाएगी।
एलईडी टेल लाइट मिलने वाली है आपको, बैक लाइट और इंडिकेटर में आपको बल्ब मिल जाएगा। रिफ्लेक्टर्स यहाँ पर दिए गए हैं इस कार के। पार्किंग सेंसर यहाँ पर मिल जाएंगे आपको। दो पार्किंग सेंसर्स आपको मिलने वाले हैं। और नीचे की साइड भी आपको क्लैडिंग मिलने वाली है इस कार में। इस कार में आपको 184 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और क्या क्या डायमेंशन है इस कार की वो आपकी स्क्रीन पर शो हो रही होंगी। तो चलिए फिर कुछ इस तरह का था इस कार का लुक, क्या क्या फीचर्स आपको इस कार में मिलते थे वे तो मैंने आपको बता दिए हैं। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार का इंटीरियर दिखाता हूँ, क्या क्या फीचर्स आपको इस कार के इंटीरियर में ऑफर करे जाते हैं। डोर ओपनर जो रहता है वो भी आपको ब्लैक कलर का मिल जाएगा। वाटर बोतल के लिए नीचे की साइड आपको स्पेस दिया गया है और डॉक्यूमेंट्स रखने के लिए भी आपको स्पेस मिल जाएगा। लॉक अनलॉक के लिए आपको ये स्टिक मिलने वाली है। इस तरह का मिल जाता है इस कार का इंटीरियर। जैसे आप देखते थे कुछ इस तरह का इस कार का स्टीयरिंग व्हील। यहाँ पर आपको एक रेनॉल्ट का लोगो मिल जाएगा। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स आपको कुछ भी नहीं मिलने वाले हैं यहाँ पर। यहाँ पर बस आपको क्रोम मिल जाएगा और उनके लिए यहाँ पर आपको दिया गया है S R S air bag के यहाँ पर आपको बैजिंग मिलने वाली है। कुछ इस तरह का लगता है इस कार का स्टीयरिंग व्हील। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिखाता हूँ किस तरह का आपको इस कार में इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाता है। यहाँ पर आप उसकी की लगा देंगे। तो जैसे आप देखते हैं आपको डिजिटली इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर इस कार में मिलने वाला है। बीच में आपको एक एमआईडी दी जाएगी और यहाँ पर आपको एक आरपीएम मीटर मिल जाएगा। बीच में स्पीडोमीटर है और कुछ इस तरह का लगता है इस कार का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। और इस इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में आपको थोड़ी बहुत अलर्ट लाइट्स दी जाएंगी। तो कुछ इस तरह का लगता है इस कार का इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। तो जैसे आप देखते हैं कुछ इस तरह का मिल जाएगा आपको इस कार में इंफोटेनमेंट सिस्टम। एट इंच का आपको इस कार में इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाएगा, जो कुछ इस तरह का लगता है इस कार का infotainment system. Android Auto and Apple CarPlay भी आपको इसमें मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको दो एसी वेंट्स दिए जाएंगे और इसके चारों तरफ जैसे आप देख सकते हैं पियानो ब्लैक फिनिश आपको मिल जाएगी और थोड़ा बहुत यहाँ पर आपको क्रोम का यूज करा गया है। और यहाँ पर आपको कुछ बटन दिए जाएंगे लॉक के लिए और यहाँ पर हज़ार्ड लाइट का बटन मिल जाएगा आपको और मैनुअल एसी मिलने वाली है आपको यहाँ पर, जिसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। और कुछ इस तरह का लगता है ये वाला पार्ट। कुछ इस तरह का इस कार का डैशबोर्ड। kwid की यहाँ पर आपको बैजिंग मिल जाती है। S R S air bag की यहाँ पर बैजिंग है। एक एयर बैग आपको यहाँ पर मिल जाता है और एक एयर बैग आपको यहाँ पर मिल जाएगा। और एक दो एसी वेंट्स तो यहाँ पर हो गए और एक एसी वेंट ड्राइवर साइड आपको यहाँ पर मिल जाएगा और कोपरेशन साइड वाला यहाँ पर मिल जाएगा आपको एसी वेंट। वो ग्लव बॉक्स दिखा दूं, कुछ इतना स्पेस आपको उसमें ग्लव बॉक्स मिल जाएगा। काफी डीप है ग्लव बॉक्स जैसा कि आप देख सकते हैं। इस सेगमेंट में सबसे ज्यादा ग्लव बॉक्स में स्पेस मुझे इसमें लगा। और कुछ इस तरह का मिल जाएगा आपको उस कार में सनवाइजर, काफी छोटा सनवाइजर है, क्वालिटी कुछ इस तरह की है जैसे आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको कैबिन लैंप मिल जाएगा एक, आईआरबीएम कुछ इस तरह का मिल जाएगा आपको इसमें। और ड्राइवर साइड का सनवाइजर कुछ इस तरह का है। वैनिटी मिरर आपको दोनों सनवाइजर में नहीं मिलेंगे।
अगर आप अपने ओ को एडजस्ट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इस ओ को एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ से आपका ओ एडजस्ट होएगा। और यहाँ पर आपको ट्वेल्व वोल्ट का पावर सॉकेट मिल जाता है। यूएसबी के लिए आपको एक पोर्ट मिल जाएगा और ऑक्स के लिए यहाँ पर आपको एक पोर्ट मिलने वाला है। और यहाँ पर आपको कुछ इतना स्पेस यहाँ पर दिया जाएगा। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कुछ सामान कैरी करना है, आप यहाँ पर रख सकते हैं। फिर यहाँ पर भी आपको थोड़ा बहुत स्पेस यहाँ पर भी मिल जाएगा। और फाइव गियर मैनुअल ट्रांसमिशन में रहने वाली है कार। कुछ इस तरह का है इस कार का गियर नोब। यहाँ पर आपको थोड़ा क्रोम का यूज़ करा गया है, पर लेकिन पूरा जो कार का इंटीरियर है वो आपको पूरा ब्लैक थीम में देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पर आपको कोई भी बीज या फिर व्हाइट कलर में या फिर कोई ज़्यादा सिल्वर फिनिश इस कार के इंटीरियर में देखने के लिए नहीं मिलेगी। और फिर यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्पेस यहाँ पर मिल जाता है, कुछ इस तरह का इस कार का हैंड ब्रेक जिससे आप देख सकते हैं। और कोपर साइड का डोर कुछ इस तरह का है, यहाँ पर आपको वही मिल जाएंगे स्टिक वाले लॉक अनलॉक के लिए। डोर ओपनर कुछ इस तरह का मिल जाएगा और यहाँ पर आपको पकड़ने के लिए यहाँ पर मिल जाता है। वाटर बोतल के लिए स्पेस मिल जाएगा और बहुत सारा स्पेस दिया गया है। आपको डॉक्यूमेंट कैरी करना है तो आप यहाँ पर रख सकते हैं। और फिक्स हेड रेस्ट मिल जाएंगे आपको फ्रंट में और बैक में भी आपको फिक्स हेड रेस्ट मिलने वाले हैं इस कार में। तो जैसे आपने देखा कुछ इस तरह का था इस कार का फ्रंट सीट पर बैठकर क्या क्या फीचर्स आपको इस कार में मिलते थे वो तो मैंने आपको दिखा दी है। और आपको एल्टो जो आती है मारुति सुजुकी की, उससे तो आपको ऊंचा इस कार में बैठकर लगने वाला है। जो इंटीरियर या फिर एक्सटीरियर है वो आपको एल्टो से ज़्यादा पसंद आने वाला है इस कार का। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार की बैक सीट पर चलकर दिखा दूँ फिर कितना स्पेस आपको वहां पर मिल जाता है। बैक डोर कुछ इस तरह का मिल जाएगा आपको, जिसे आप देख सकते हैं। डोर ओपनर आपको कुछ इस तरह का मिल जाएगा। मैनुअली विंडो मिलेंगी आपको बैक डोर में। और आप इसका आर ऑप्शनल वेरिएंट लेते हैं तो उसमें आपको रियर पावर विंडोज भी मिल जाएंगी और लॉक अनलॉक के लिए आपको इसमें स्टिक मिल जाएगी। कुछ इस तरह का लगता है इस कार का बैक डोर। जैसे आप देखते हैं कुछ इतना स्पेस आपको इस कार में मिलने वाला है। जो फ्रंट सीट है वो कंफर्ट के हिसाब से एडजस्ट है। और यहाँ पर आपको कोई भी रेयर में एसी वेंट नहीं मिलने वाला है और ना ही आपको इसके रूफ में कोई भी लैंप दिया जाएगा। और कुछ इस तरह की मिलती है और हेड रूम भी आपको ठीक ठाक सा मिल जाएगा। तो जैसे आप देखते हैं बैक सीट पर बैठकर कुछ इस तरह का लगता है कि इस कार का फ्रंट डैशबोर्ड, जैसे आप देख सकते हैं। और बैक में भी आपको यहाँ पर सीट बेल्ट दी जाएंगी। तो चलिए फिर कुछ इस तरह का इसका बैक सीट पर बैठकर क्या क्या फीचर्स और कितना स्पेस आपको यहाँ पर मिल जाता है। तो चलिए फिर मैं आपको इस कार का बूट स्पेस दिखाता हूँ, कितना फ्री स्पेस आपको इस कार के बूट स्पेस पर मिल जाता है। तो इस कार के बूट को खोलने के लिए यहाँ पर आपको पुल करना पड़ेगा। जब आप इसको पुल करेंगे तो आपका जो कार का बूट है वो इजीली ओपन हो जाएगा। 280 लीटर का इस कार में आपको बूट स्पेस मिल जाता है। और कुछ इतना बूट स्पेस है इस कार में। नीचे की साइड आपको स्पेयर व्हील मिल जाएगा। तो इस कार में आपको 1000 सीसी का इंजन मिल जाता है जो कि 67 bhp की पावर जनरेट करता है और 91 एनएम का टॉर्क जनरेट करता है। और इसी के साथ आपको इस कार से 20 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज भी मिल जाएगी। और फ्यूल टैंक कैपेसिटी इस कार की 28 लीटर की है।
तो जैसे आपने देखा इस कार में आपको कुछ इस तरह का इंटीरियर एक्सटीरियर मिल जाता है। तो चलिए फिर वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको फ्यूचर में ऐसी वीडियो देखनी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, या फिर आपको किसी और कार का वॉक राउंड देखना है तो आप मेरे चैनल को विजिट कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। धन्यवाद।